बाड में शहर में विद्धुत विबाग की लापरवाही में लगातार बड़ोतरी हो रही है विबाग के कार्मिकों को विबाग द्वारा कोई सेफ्टी टूल उपलब नहीं करवाय जा रहे हैं जिसका खामियाजा कार्मिकों को घायल होकर और जान देकर चुकाना पड़ रहा है शहर में खेतिंग के प्याओ के पास निमबडी जी ऐसेस से आने वाली लाइन को ठीक करने के दौरान विबुत विबाग का कार्मिक गंपत सिंग निवासी रडवा पोल पर चड़ा और अचानक पोल गिर जाने से वो गंबीर घायल हो गया इस दौरान ग्रामिनों के बीड मौके पर जमा हो गई गायल कार्मिक को विबाग के वाहन द्वारा जिले के राजक्रिय अस्पता लाया गया वहां उसका उपचार चल रहा है गायल कार्मिक गंपत सिंग का कहना है कि कारे का दबाव होने के कारण कभी कम संक्रा में कार्मिको को लाइन को उपचार करना पड़ता है वहीं विभाग द्वारा सुरक्षा और जार भी उपलब नहीं करवाए जाते विभाग के कारे सभी ठेकेदारों को दे रखे हैं और ठेकेदार अपनी मनमानी और लालज के चलते किसी प्रकार के सुरक्षा टूल उपलब नहीं करवा रहे हैं जिसे हाथसे में लगातार बड़ातरी हो रही है। खायल का कहना है कि विभाग और ठेकेदार को अपने काम से मतलब है। कोई कार में खाथसे का शिकार हो या मौत का शिकार इससे किसी को कोई मतलब नहीं। सब भगवान बरोसे चल रहा है। बार्ड मेर से जागरुक टीवी की रिपोर्ट।